बिजनस शुरू करने से पहले करें हूमवग। जिम और जुमबा स्टूडियो में जाकर फिटनेस के उपाय कर लेते हैं, लेकिन युवाओं से अधिकोमर के लोग भी अपनी फिटनेस ठीख रखना चाते हैं, लेकिन अपने बेटे बेटी के साथ ना तो जिम करना चाते हैं, ना जुमबा। ऐसे लोगों के लिए योगा सेंटर सही विकल्प हो सकता है। चूंकि आपके इबल सेवाओं को बेच रहे हैं इसलिए मार्केट खोजना बेहत जरूरी है। यदि इस दिशा में सही काम किया गया तो आपका बिसनेस चल जाएगा वरना उसमें कई तरह की शंकाएं उत्पन ह हो सकती हैं। कैसे करें योग प्रशिक्षन के इंदर की शुरूरात। जब आप मार्केट और ग्राहक तलाश लें उसके बाश शुरूरात में आप अपना योगा ट्रेनिंग सेंटर का अभ्यास किसी पार्क में करें। जहां पर फ्री कैम्प लगा कर ग्राहकों को घरों स आगरह करें। वहाँ पर योगा के बारे में स्पीच देकर और योगा भ्यास कराकर उन्हें लाब दिलाने का विश्वास दिलाएं। कैम्प में आने वालों की संख्या से ही अनमान लगा सकते हैं कि शेत्र में आपका प्रशिक्षन केंद्र चलने बाला है या नहीं। योगा प्रशिक्षन केंद्र का बिजनस कौन-कौन कर सकता है। ये तो सभी को मालूम है कि योगा की कला में एक्सपर्स लोग ही ये काम शुरू कर सकते हैं। जैसे कि प्रतेएक बिजनस में होता है कि टेलेंटिट लोग स्वें बिजनस शुरू करना चाहते हैं अथवा बिजनस में कुशल्स लोगों को हायर करके बिजनस करना चाहता है। इसी तरह इस बिजनस में भी होता है। चलिए जानते हैं कि कौन-कौन ये बिजनस शुरू कर सकता है। योगा ट्रेनर, उद्यमी या बिजनस में, फिटनस एंड वेलने सेंटर, स्टूडियो खोलने व बिजनस शुरू कर सकते हैं। आपको शॉपिंग एक्ट में रिजिस्टर करना होगा। उसके बाद आपको अपने सेंटर के लिए JST नमबर लेना होगा। आपका सेंटर भविश्य में ब्रांड बन गया तो उस समय कोई नकल ना कर पाए। इसके लिए पहले से ही ट्रेड मार्क ले लें। इसके लावा आयूश मंत्राले से वॉलिंटरी सर्टिफिकेशन ओफ योगा का प्रमान पत्र लें। क्वालिटी काउंसिल ओफ इंडिया से भी प्रमान पत्र हासिल कर लें। मार्केटिंग किस तरह से करें। योगा प्रशिक्षन के इंडर के बिजनस को चलाने के लिए सबसे जरूरी काम मार्केटिंग यानि प्रचार प्रसार का है। इसके बिना आपका योग प्रशिक्षन के इंडर किसी भी कीमत पर नहीं चल सकता। आपको मार्केटिंग का हर्टरी का अपनाना होगा जैसे ओनलाइन प्रचार, सोशल मीडिया के फ्री प्लाटफॉर्म पर योगा से जुड़ी तस्वीरें और जानकारी पोस्ट करें, न्यूस्पेपर, रेडियो और टीवी चानल्स पर विज्यापन दें, कम बजट हो तो अ जुम्बा स्टूडियो के बिजनस वालों से आपसी ताल मिल बिठाएं, उनसे ये तेह करें कि योगा में रूची दिखाने वालों को आप हमारे पास भीजें और जिम में रूची दिखाने वालों को हम आपकी पास भीजेंगे, इसी तरह जुम्बा वालों से भी टाय बिजनस प्लान बनाते समय सबसे ज़्यादा मार्केटिंग पर ध्यान देना होगा क्योंकि यही बिजनस का मूल मंत्र है इसके अलावा योग्यों और प्रमानित कुशर इंस्ट्रक्टर्स या योगा ट्रेनर सैवरी पर रखने होंगे इन सारी चीजों को स्थानी स्थर पर कोने वाले खर्चे को जोड़ लें जो आपकी बिजनस की लागत होगी इस तरह से लागत की कोई निश्चित राशी नहीं बताई जा सकती शिरू शिरू में तो आप अपना मुनाफ़ा कम से कम रखें पुरा फोकस योगा प्रशिक्षन केंद्र को सफता पूरबग चलाने पर करें